तो पिछले एपिसोड में हाओचेन मून टेम्पल में वापस आया था और उसने मास्टर से बताया था कि मेरे फादर ने येहुआ नाम के वॉरियर से गार्डियन वॉरियर के स्किल को सीखने के लिए भेजा है। इसके बाद मास्टर हाओचेन को लेकर लाइब्रेरी वाले एरिया में आते हैं, जहां पर हम देखते हैं कि येहुआ इस वक्त बुक में कोई चीज लिख रहा था। तभी मास्टर इसे ज़ॉम्बी फेस वाला कहकर बुलाते हैं और इसे बताते हैं कि देखो मैं तुम्हारे लिए एक नया अप्रेंटिस लेकर आया हूँ। अब मास्टर के इस बात को सुनकर येहुआ को काफी गुस्सा आता है और हाओचेन भी हैरान होता है कि मास्टर ने इसे ज़ॉम्बी फेस वाला क्यों बोला। इसके बाद येहुआ इतने अजीब तरीके से उठता है कि हाओचेन इसे सच में एक ज़ॉम्बी समझ लेता है, लेकिन फिर मास्टर इसे बताते हैं कि वो सच में एक ज़ॉम्बी नहीं है और फिर येहुआ को नीचे आने के लिए बोलते हैं और उसे बताते हैं कि यह लड़का सच में एक जीनियस है। इसके बाद येहुआ नीचे आने लगता है, लेकिन मास्टर की वजह से बुक रीडिंग वाला उसका मूड खराब हो गया था, जिस बात से वो मास्टर पर नाराज होता है। इसके बाद येहुआ सीढ़ियों से होते हुए नीचे आ जाता है, जिसे देख हाओचेन कहने लगता है कि फादर ने इनके बारे में सच बोला था और इसके बाद वो येहुआ को रिस्पेक्ट भी देता है। लेकिन हम देखते हैं कि येहुआ हाओचेन को नोटिस नहीं कर रहा था और इसके बाद वो जैसे ही हाओचेन के नजदीक से होकर गुजरता है, हाओचेन को इसके अंदर से एक अजीब सी फीलिंग सेंस होती है। इसके बाद मास्टर येहुआ को बताते हैं कि यह लड़का सच में एक जीनियस है, लेकिन इसके बावजूद भी तुम इसे इग्नोर करके जा रहे हो। लेकिन येहुआ अभी भी इनकी कोई बात नहीं सुन रहा था। इसके बाद मास्टर इसके पास आते हैं और कहते हैं कि तुम इसके टैलेंट को खुद अपने आंखों से देख लो। इसके बाद हाओचेन अपनी तलवार से पिलर के ऊपर अटैक करता है और इस बार इसमें इसे 260 पॉइंट मिलते हैं। अब इसे देखते ही मास्टर काफी हैरान हो जाते हैं और फिर येहुआ से कहते हैं कि देख लो यह लड़का सच में एक जीनियस है, क्योंकि आज तक इस पूरे टेम्पल में किसी ने भी इतने यंग एज में तीसरे लेवल को ब्रेक नहीं किया था। अब इस बात से हाओचेन को लगता है कि येहुआ अब इसे इग्नोर नहीं करेगा, लेकिन येहुआ इस बार भी इसको इग्नोर कर देता है और कहता है कि यह लड़का तो सच में टैलेंटेड है, लेकिन मैं गिफ्ट वाली चीज से बहुत ही ज्यादा नफरत करता हूँ। जिस बात को सुनकर हाओचेन काफी उदास हो जाता है। इसके बाद मास्टर हाओचेन का सभी लड़कों के साथ में रनिंग कराते हैं, जिसमें हाओचेन सभी से आगे निकल जाता है और नंबर वन पोजीशन पर आता है। जिसके बाद मास्टर सभी से कहते हैं कि तुम सब हाओचेन से पहले भी यहाँ पर थे, लेकिन इसके बावजूद भी हाओचेन तुम सभी से आगे निकल गया। जिसके बाद हम देखते हैं कि कोई भी लड़का हाओचेन को पसंद नहीं कर रहा था। इसके कुछ देर बाद लिसिन हाओचेन से मिलने आती है, जिसे देख एक लड़का समझता है कि लिसिन उससे मिलने आई है, लेकिन अब लिसिन सीधे हाओचेन के पास आती है और इसे अपने गले लगा लेती है। अब यह देखते ही सभी लड़के हाओचेन से जेलस होने लगते हैं और सोचने लगते हैं कि हाओचेन लिसिन के इसने क्लोज कैसे आ गया। इसके बाद हाओचेन कुछ लड़कों के साथ में प्रैक्टिस करने जाता है, लेकिन कोई भी इसके साथ में प्रैक्टिस करने नहीं आता और कहते हैं कि तुम इसके काबिल नहीं हो क्योंकि तुम तो नंबर वन हो। इसके बाद हाओचेन अकेले ही प्रैक्टिस करने लगता है और वो सभी से काफी ज्यादा देर तक मेहनत करता है, लेकिन इसके बावजूद भी बाकी लड़के इसे परेशान करते हैं। इसके बाद हम देखते हैं कि बाकी लड़के हाओचेन से बहुत ज्यादा नफरत करने लगे थे और कहने लगते हैं कि यह तो गॉड गिफ्टेड है। इसके बाद हमें बैकग्राउंड में यहुआ की आवाज सुनाई देती है और वो कहता है कि गिफ्ट वाली टैलेंट की वजह से प्रॉब्लम धीरे धीरे बढ़ती ही जाती है। इसके बाद हाओचेन यहुआ के पास आता है और इसे एक नोट दिखाते हुए कहता है कि यह तो आपका ही है और कहता है कि मैं जब यहाँ पर पढ़ रहा था उसी दौरान यह नोट ऊपर से मेरे पास गिरी थी। इसके बाद हमें दिखाया जाता है कि हाओचेन नीचे जब रीडिंग कर रहा था उसी वक्त यहुआ के गुस्सा होने की आवाज आई थी और उसके बाद यह नोट इसके पास में गिरा था। इसके बाद हाओचेन यहुआ से कहता है कि क्या इस नोट में आपने अपनी स्किल को लिखा है? लेकिन हम देखते हैं कि यहुआ काफी गुस्से में था और कहता है कि यह तो कचरे का एक पेपर है। इसके बाद यहुआ गुस्से में यहाँ से चला जाता है और कहता है कि टैलेंट इतनी खतरनाक पॉइजन है जो पूरी जिंदगी के लिए तुम्हें अकेला बना देगी। अब अगले दिन मास्टर यहुआ के पास आते हैं और इसके सामने रिक्वेस्ट करने लगते हैं ताकि यहुआ एक बार भी हाओचेन को सिखाने के लिए तैयार हो जाए। इसके बाद फाइनली यहुआ मास्टर की बात मान जाता है, लेकिन कहता है कि आज के बाद फिर कभी मुझे बुक रीडिंग करने में परेशान मत करना। इसके बाद मास्टर हाओचेन के पास आते हैं और इसे बताते हैं कि यहुआ तुम्हारे साथ फाइट के लिए तैयार हो गया है, इसलिए तुम उसके सामने अच्छे से बिहेव करना, क्योंकि हो सकता है कि वो तुम्हें सिखाने के लिए भी मान जाए। लेकिन तभी यहुआ कहने लगता है कि मेरा टाइम वेस्ट मत करो और जल्दी करो। इसके बाद मास्टर हाओचेन और इसकी फाइट को देखने के लिए तैयार हो जाते हैं और फिर हाओचेन भी यहुआ के सामने खड़ा हो जाता है, क्योंकि काफी मेहनत के बाद उसे यह चांस मिला है। इसके बाद हाओचेन अपने व्हाइट ब्लेड को बाहर निकाल लेता है और यहुआ पर अटैक करने के लिए काफी तेजी से उसके तरफ जाता है, जिसे देख यहुआ भी काफी हैरान हो जाता है, क्योंकि हाओचेन सच में बहुत ही अच्छे से व्हाइट ब्लेड का यूज कर पा रहा था। लेकिन तभी अचानक से यहुआ अपना कोई शील्ड निकाल लेता है और इसकी मदद से हाओचेन को एक झटके में दूर फेंक देता है। इसके बाद वो कहने लगता है कि मेरा टाइम वेस्ट हो गया, लेकिन हाओचेन फिर से इसके सामने खड़ा हो जाता है और यहुआ को एक बार फिर से चैलेंज करता है। इस पर यहुआ हाओचेन से कहता है कि इतनी बुरी तरह से हारने के बाद भी तुम एक बार फिर से मुझे चैलेंज करना चाहते हो। इसके बाद मास्टर हैरानी से दोनों की तरफ देखने लगते हैं और अब हाओचेन भी अपने पूरे स्पिरिचुअल पावर का यूज करके यहुआ का सामना करने के लिए तैयार हो गया था। अब हाओचेन के इस हरकत को देखते ही यहुआ हैरान हो जाता है और कहने लगता है कि इसने तो अपनी पूरी स्पिरिचुअल पावर का यूज कर दिया, लेकिन मैंने कभी नहीं सोचा था कि इतनी कम एज में वो ऐसा कर सकता है, लेकिन इसके पास में तो सच में काफी करेज है। इसके बाद हाओचेन अपने लाइट बीहेड स्वॉर्ड टेक्निक से इस पर अटैक कर देता है, लेकिन यहुआ इस बार भी इसके अटैक को बहुत ही आसानी से रोक लेता है, जिसकी वजह से हाओचेन इस बार भी इसे कुछ नहीं कर पाता। लेकिन इसके बाद यहुआ काफी स्पीड से इसके ऊपर अटैक करने आ जाता है, जिसके बाद हाओचेन भी अपने डिवाइन डिफेंस टेक्निक का यूज कर देता है, जिसकी वजह से यहुआ इसे कुछ भी नहीं कर पाता।
और इसके इस टेक्निक को देख काफी हैरान हो जाता है, क्योंकि हाओचेन इतनी कम एज में ही इसे शानदार तरीके से यूज करने लगा था। लेकिन अभी भी हाओचेन की स्पिरिचुअल पावर बहुत ही कम थी, जिसकी वजह से यह हुआ अपने एक अटैक में इसे दूर फेंक देता है। और अब इस दौरान हाओचेन बुरी तरह से जख्मी हो गया था। यह देख ये हुआ कहने लगता है कि यह तो पूरी लापरवाही है, इसलिए अगर आज मैं तुम्हारा दुश्मन होता तो अब तक तुम मर चुके होते, क्योंकि बैटल में सबसे जरूरी है अपने दुश्मन के सामने शांत रहना। इसलिए तुम्हें अपनी ताकत का यूज करके बैटल के दांव को बदलने की हर पॉसिबल चीज करनी चाहिए। लेकिन आज तुमने जिस तरह से मेरे साथ में फाइट की वो पूरी तरह से एक लापरवाही थी। यह सुनकर हाओचेन येहुआ से कहता है कि मैं आपकी बात समझ गया और इस बात को बताने के लिए हाओचेन येहुआ को thank you भी बोलता है। लेकिन इसके बाद येहुआ यहाँ से जाने लगा था, जिसे देखते ही मास्टर कहते हैं कि यह लड़का तो टैलेंटेड है, इसलिए इसे तुम्हें कोई लेसन देना चाहिए। जिस पर येहुआ कहता है कि किसी की काबिलियत से मुझे कोई लेना देना नहीं है। यह सुनकर मास्टर येहुआ से कहते हैं कि तुम्हारे साथ जो होना था वो हो गया, लेकिन उसका मतलब ये नहीं है कि तुम सभी टैलेंटेड लोगों को मना कर दो। अब इस बात को सुनते ही येहुआ को काफी गुस्सा आ जाता है और कहता है कि मेरे सामने उस बात को मेंशन मत कीजिए। अब येहुआ के इस बिहेवियर को देख हाओचेन भी हैरान हो जाता है, लेकिन इसे अभी भी कोई बात पता नहीं थी। इसके बाद येहुआ यहाँ से चला जाता है और अब हाओचेन उदास खड़ा होकर इसे देखता रहता है। अब इसका अगला पार्ट भी कुछ घंटों में अपलोड हो जाएगा, लेकिन अगर आपने इसके पिछले पार्ट को मिस कर दिया हो तो लेफ्ट वाली वीडियो जरूर देख लेना और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन को ऑल पर सेट रखना।